हरदीप जी, कांग्रेस के लोग कहते हैं कि इतने बड़े डिप्लोमेट रहे, राजनीति में आने के बाद में हरदीप जी को पता नहीं क्या हो गया है, राहुल गांधी गधा है कह दिया।
कभी नहीं, कभी नहीं कहा मैंने, कभी नहीं कहा। मैंने ये कहा जब उन्होंने कुछ हमारे नेताओं के बारे बोला, मैंने कहा मूर्खता तीन किस्म की होती है, साधारण ऑर्डिनरी, असाधारण एक्स्ट्राऑर्डिनरी, और एक चक्रवर्ती क्लास मूर्खता होती है। मैंने ये कहा।
नहीं, वो आपका स्टेटमेंट मेरे पास में है जिसमें आपने कहा कि you are getting an ass to run a horses race. तो हिंदी में ट्रांसलेट किया कि घोड़े की जगह आप गधे को दौड़ा रहे हैं।
No, वो अंग नहीं, ये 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 एक मुहावरा है, इट्स एन एक्सप्रेशन कि आप मान लीजिए आप घोड़ों की रेस है, क्या मतलब कि अच्छी कंपटीशन चल रही है, उसमें आप घोड़े को रिप्लेस किसी और जानवर से करते हो। नहीं, वो तो कहने की बात है, इसका मतलब थोड़े ना मैंने कहा कि वो गधे, मैंने कभी नहीं कहा, मैंने तो ये बोला कि एक एक्सप्रेशन है।
उन्होंने इसका यही मतलब निकाला कि आपने राहुल जी को गधा कह दिया और उन्होंने कहा कि ये दो कौड़ी का ट्रोल है।
ना ना, मैंने ये भी नहीं कहा, मैंने देखिए ऐसा कहा है, मैं कौन होता हूँ, वो एक इतनी बड़ी पार्टी के नेता हैं, उनकी इतनी डिस्टिंग्विश्ड लिनिएज है और वो एक ऐसे परिवार से आती है जिनका बहुत योगदान रहा है भारत की फ्रीडम मूवमेंट में। सच तो मैंने ये नहीं कहा।
आपने ये ट्वीट कर दिया साला कांग्रेस।
देखिए देखिए मैंने क्या ट्वीट किया, इटालियन भाषा जिसके बारे आप में से कोई ज़्यादा लोगों को नहीं, मुझे भी नहीं है, इटालियन भाषा में कॉन्फ्रेंस रूम को साला कांग्रेसी कहते हैं। नहीं नहीं, इट्स, इट्स सही है, उसमें क्या है, लोग बड़े नाराज हो गए उससे।
आप जानते थे नाराज होंगे।
नहीं, क्यों होंगे? अरे नहीं, कॉन्फ्रेंस रूम इटली में उसको साला कांग्रेसी कहते हैं, उसका क्या मतलब है?
देखिए, अब राहुल गांधी ने तो प्रधानमंत्री को जेब कतरा कह दिया, उन्होंने कहा ये अटेंशन डाइवर्ट करते हैं और अडानी जी जेब काट लेते हैं।
अरे आप इनसे ये पूछिए कि आपके जब पिताजी प्रधानमंत्री थे, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी शायद 1985 के आसपास कि एक रुपया जब दिल्ली से निकलता है तो आखिर तक जो लाभार्थी होता है या जिसके लिए इंटेंडेड होता है पंद्रह पैसे पहुंचते हैं। मैं बात कर रहा हूं उन्नीस सौ पचासी की। देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक है, आप देख लीजिए पचहत्तर वर्ष में कितने समय कांग्रेस की सरकार है नहीं है। जब जेब किसकी थी, काट कौन रहा था। वो दूसरा, आप किसी एक व्यक्ति को अच्छा बुरा मैं यहाँ पे सफाई करने नहीं आया देने, बट आपकी जो कांग्रेस स्टेट्स में उनकी वहाँ पे भी इन्वेस्टमेंट है। तो देखिए,
देखिए, उन्होंने जो लेटेस्ट कहा है वो ये है कि पब्लिक से कहा अगर आप पेट्रोल खरीदते हैं तो पैसा अडानी की जेब में जाता है, अगर आप ढाबे पे खाना खाते हैं तो पैसा अडानी की जेब में जाता है, अगर आप पानी पीते हैं तो पैसा अडानी की जेब में जाता है, बिजली जलाते हैं, टीवी चलाते हैं तो पैसा अडानी की जेब में जाता है।
तो मैं तो लगता है एट द वेरी मिनिमम इनको अडानी ऑब्सेशन हो गया है।